वैसे guys I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Study Lover family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। बहुत शानदार, बहुत इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर बोली गई है, गहराई तक उतारनी पड़ेगी आप लोगों को ये बात, तभी आप लोग इसको अपने जीवन में कोरिलेट कर पाएंगे। और यहाँ पर बोला गया है कि लाइफ जो है वो मोस्ट डिफिकल्ट एग्जाम है। जो नॉर्मल लाइफ आप लोग डे बाय डे जीते हैं तो दुनिया भर की प्रॉब्लम आप लोगों के सामने आती है। आप लोगों का उस प्रॉब्लम को देखने का नजरिया कैसा है ये डिसाइड करता है कि आप लोगों की लाइफ कैसे चलने वाली है। अगर आप लोग उस प्रॉब्लम के नीचे दबकर एक तरीके से अपना वो नहीं कहते कि साहस को छोड़ देते हैं, तो एक तरीके से प्रॉब्लम जो है वो आप लोगों के सर पर हावी हो जाएगी और डांस करेगी आप लोगों के सर पर और जिंदगी को तबाह कर कर रख देगी। पर लेकिन अगर उसी प्रॉब्लम को आप लोग अपने अंगूठे के या फिर एड़ी के नीचे रखोगे तो वही प्रॉब्लम आप लोगों को बोनी सी छोटी सी नजर आएगी और आप लोग हमेशा आगे बढ़ते हुए चले जाओगे अपना काम करते हुए। तो यही बात यहां पर समझाने की कोशिश की गई कि लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम आने वाली है, पर आप लोगों को समझना पड़ेगा कि उसको टैकल कैसे करके चलना है, एक सॉल्यूशन ओरिएंटेड माइंड रखा। बहुत सारे जो लोग हैं हमेशा क्या करते हैं, किसी दूसरे इंसान को कॉपी करने की कोशिश करते हैं और पर लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि हर एक इंसान जो है वो एक अलग माहौल में पैदा हुआ है। मेरे घर का माहौल कैसा है, मेरे घर में जिस तरीके की चीजें होती हैं वो कैसी हैं, वो आप लोगों के घर से कंप्लीटली डिफरेंट होगी। रहने का माहौल, खाने पीने का माहौल, बोलने चालने का माहौल वो कंप्लीटली डिफरेंट होगा जो आप लोगों के घर में होगा। मेरा एजुकेशन बैकग्राउंड कंप्लीटली डिफरेंट होगा जो आप लोगों का एजुकेशन बैकग्राउंड है। तो किसी को भी किसी के साथ में कंपेयर करके कभी भी लाइफ में आप लोगों को ये नहीं बोलना है कि उस इंसान ने ये काम कर दिया या फिर उस इंसान ने ये काम नहीं किया तो मेरे से भी नहीं होगा, उस इंसान ने ये काम कर दिया तो यार वो तो मेहनती था, मेरे से नहीं होगा, वो तो टॉपर था। तो ये सारी चीजें कभी भी अगर आप लोग अपने माइंड में लेकर आते हो तो ये डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वे में आप लोग अपने आप को अपने गोल से दूर कर रहे हो। तो किसी को साथ में अपने आप को कंपेयर न करें कभी भी लाइफ में। अगर ऐसा करेंगे तो आप लोग कभी भी अपने गोल को अचीव नहीं कर पाएंगे और एक सही मुकाम पर नहीं पहुंच पाएंगे। मैंने आप लोगों ने अगर ट्विटर पर मेरे साथ में आप लोग कनेक्ट है तो ट्विटर पर मेरी एक टैगलाइन देखी होगी, मुझे एक टैगलाइन काफी अच्छी लगती है, drop the idea of becoming someone, यानी कि किसी और के जैसा आप लोगों को बनना है वो आइडिया ड्रॉप कर दीजिए, क्योंकि आप लोग ऑलरेडी एक मास्टरपीस हो, यानी कि आप लोग अपने आप में ही एक कंप्लीट पर्सनैलिटी हो, आप लोग क्यों किसी के जैसा बनना चाहते हैं। हाँ, लोगों की चीजें देखिए, अगर अच्छी लगती है तो उन्हें लाइफ में थोड़ा सा इंप्लीमेंट कीजिए अपने हिसाब से, जो आप लोग फॉलो कर सकते हैं अपने तरीके से, ना कि किसी और के तरीके से। तो ये मुझे काफी अच्छी लाइन लगती है और ये आप लोग भी अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट कीजिए तो आप लोग के अंदर कॉन्फिडेंस रहेगा, अपने काम को अपने तरीके से कर पाएंगे। ये मत सोचिए उसने ये काम नहीं किया, उससे ये काम नहीं हुआ तो आप लोगों से भी नहीं हो पाएगा, तो ये गलत तरीका है। तो इस तरीके से आप लोग अपने आप को काफी एक अलग डायरेक्शन में लेकर चलते हैं। जैसे मैंने कल एक वीडियो भी बनाई थी, कल UPSC का जो मेंस का मतलब फाइनल रिजल्ट यहां पर आ गया है। तो ये जो फाइनल सिलेक्शन हुआ है यहां पर कई सारे बच्चों का सिलेक्शन नहीं हुआ है, क्योंकि जो सिलेक्शन हुआ है वो जस्ट अंडर थाउजेंड के करीब आप लोगों को देखने को मिलता है। पर लेकिन जो फॉर्म भरते हैं वो यहां पर लाखों और हजारों में संख्या उनकी रहती है। तो इस टाइम पर क्या कंडीशन बनती है, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं कि हमारा सिलेक्शन नहीं हो रहा है, कैसे काम चलेगा, काफी लंबे समय से लगे हुए हैं, उसका नहीं हुआ तो हमारा कैसे होगा। तो ये इस तरीके से जब आप लोग टेंडेंसी रखने लगते हैं तो इनडायरेक्ट वे में वो आप लोगों की एनर्जी को डाउन करने लगता है। तो किसी को भी किसी के साथ में कंपेयर आप लोगों को नहीं करना है, तो ये सही तरीका नहीं होगा अगर इस तरीके से आप लोग अपने आप को किसी के साथ में कंपेयर करेंगे।
इससे आप लोग अपनी एनर्जी को इतना डाउन कर देंगे कि आप लोग आगे बढ़ ही नहीं पाएंगे। तो ये न मत सोचिए कि उस इंसान ने नहीं, उस इंसान से नहीं हुआ, वो तो टॉपर था यार, मेरे से कैसे होगा। हो सकता है कि उस इंसान का किस दिन दिमाग खराब हो गया हो, जब वो एग्जाम देने जा रहा था रास्ते में कोई एक्सीडेंट हो गया हो, ये एग्जाम हॉल में बैठकर वो अपने आप को संभाल ना पाया हो, या घर में किसी की डेथ हो गई हो। तो दुनिया भर के रीजन हो सकते हैं किसी भी इंसान के साथ में। उससे नहीं हुआ इसका मतलब ये नहीं है कि आप लोगों से नहीं होगा। आप लोग उसकी सिचुएशन को अपनी सिचुएशन के साथ में कैसे कंपेयर कर सकते हैं, तो ये गलत तरीका है। ऐसा लाइफ में कभी भी आप लोगों को नहीं करना है। अपनी लाइफ को अपने हिसाब से लीड कीजिए तो आप लोग एक सही मुकाम पर जरूर पहुंचेंगे, ठीक है। तो ये बातें जरूर याद रखिएगा, किसी को भी किसी के साथ में कंपेयर नहीं करना है, अपने आप को अपने साथ में कंपेयर कीजिए। आपका लास्ट जो दिन था, नेक्स्ट डे आप लोगों का उससे बेटर होना चाहिए, तो फिर आप लोगों को अपना गोल अचीव करने से कोई नहीं रोक सकता। कोरोना वायरस के केसेस के बारे में अगर हम लोग बात करते हैं तो ऑल ओवर वर्ल्ड में एक करोड़ छियासी लाख नब्बे हजार चार सौ पचास केस आ चुके हैं और जो डेथ का मैटर है यहाँ पर ये सात लाख क्रॉस कर चुका है। तो सात लाख तीन हजार तीन सौ तैंतीस केस यहाँ पर अभी देखने को मिल रहे हैं जो लोग यहाँ पर हमारे बीच में नहीं है। इसी के साथ में अगर बात करें, ये रिकवर किए, ये खुश नसीब है जो यहाँ से बचकर आ गए इस बीमारी से। एक करोड़ उन्नीस लाख सात हजार चार सौ चौदह लोग यहाँ से रिकवर होकर आ चुके हैं। फोर्टी नाइन लाख केस के साथ में USA टॉप पर है, ब्राजील दूसरे नंबर पर है अट्ठाईस लाख, इंडिया तीसरे नंबर पर है उन्नीस लाख केस के साथ में। नंबर ऑफ केसेस सबसे ज्यादा जो कल आए वो ब्राजील में, दूसरे नंबर पर USA में और तीसरे नंबर पर इंडिया में है सबसे ज्यादा केस। बाकी अगर बात करें हमारा पड़ोसी देश पाकिस्तान, ये चौदहवें नंबर पर है यहाँ पर दो लाख अस्सी हजार केस के साथ में और टोटल लगभग छह हजार लोगों की जान जा चुकी है। हमारी कंट्री में अब तक जो लोगों की जान गई है ये गई है thirty nine thousand eight hundred twenty, तो यानी कि लगभग चालीस हजार लोगों की जान हमारी कंट्री में अब तक जा चुकी है। महाराष्ट्र साढ़े चार लाख केस के साथ में टॉप पर चल रहा है और मैंने आप लोगों को बोला था कल जो है USA भी, वो सॉरी USA नहीं यूपी जो है वो भी यहां पर ये एक लाख की कैटेगरी में आ जाएगा। तो महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, अब ये एरिया है जो एक लाख का आंकड़ा क्रॉस कर चुके हैं हमारी कंट्री में नंबर ऑफ केसेस के मामले में। तो इसके बारे में आप लोग थोड़ा सा आइडिया जरूर रखिएगा ताकि किसी भी एरिया में अगर आप लोग रहते हैं तो अपने आप को आप लोग सेव कर सकें, ठीक है। तो ये थी इसके बारे में इंफॉर्मेशन। बाकी आज का जो आप लोगों का मैप बेस्ड क्वेश्चन है ये है गालवान रिवर जाकर मैप में निहारेगा कहां पर लोकेटेड है, तो इसके बारे में फिर हम लोग नेक्स्ट लेक्चर के अंदर डिस्कस करेंगे। बाकी काफी कुछ शानदार डिस्कस करने के लिए आज के the Hindu न्यूज़पेपर में आर्टिकल एक बार देख लेते हैं कौन कौन से हम लोग को डिस्कस करने हैं। ये वाला आर्टिकल और ये वाला आर्टिकल और ये वाला आर्टिकल, ये सारे के सारे आर्टिकल जो है यहाँ पर ये कश्मीर के मुद्दे पर बात कर रहे हैं। रीजन क्या है जम्मू एंड कश्मीर के बारे में बात करने की, आज है 5 अगस्त और 5 अगस्त 2019 को आज ही की जो डेट में यहाँ पर आर्टिकल 370 को हम लोगों ने चेंज किया था, तो उसी के बारे में यहाँ पर एनालिसिस किया जा रहा है। आर्टिकल 35 और 35A और आर्टिकल 370, तो उसके बारे में बात की जा रही है कैसे कैसे सिचुएशन को वहां पर चेंज किया है। तो एक ओवरव्यू दूंगा, हालांकि मैंने आप लोगों को लास्ट टू लास्ट लेक्चर में भी, लास्ट लेक्चर में मैंने आप लोगों से इसके बारे में डिस्कस किया था, फिर से एक थोड़ा सा ओवरव्यू आप लोगों को यहाँ पर दूंगा कि किस तरीके से क्या क्या बातें बोलने की बात की जा रही है।
आज यहाँ पर बात की जा रही है अयोध्या के बारे में, क्योंकि आप लोगों को पता है कि Ram Mandir से रिलेटेड यहाँ पर आज प्रोविजन देखने को मिलेंगे, तो उसी के बारे में यहाँ पर एक एनालिसिस किया गया है। तो ये जो है यहाँ पर एक पर्टिकुलर पर्सनैलिटी जो आर्टिकल लिख रहे हैं, यहाँ पर एक मीडिएशन पैनल बनाया गया था हमारी कंट्री में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, तो उसका पार्ट भी थे ये। मीडिएशन पैनल में कौन कौन थे, क्या इनके द्वारा रिजल्ट लाया गया, फिर उसके बाद में क्या रिजल्ट आया, तो एक ओवरव्यू आप लोगों को यहाँ पर दूंगा ताकि आप लोग कनेक्ट हो सके अगर फ्यूचर में कोई ऐसी कंडीशन यहाँ पर बनती है तो। तो इसके बारे में हम लोग जानेंगे। डोनाल्ड ट्रंप साहब का दिमाग फिर से फिर गया, उसी के बारे में आर्टिकल है, तो जानेंगे किस डायरेक्शन में फिर है और आखिर ऐसी क्या कंडीशन चल रही है। हमारी कंट्री में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई है, तो उसमें लैंग्वेज को लेकर बात की जा रही है, साउथ इंडिया का क्या कंसर्न है उस पर्टिकुलर एरिया में, तो वो हम लोग जानेंगे यहाँ पर। ये कार्टून काफी अच्छा इंटरेस्टिंग है, इस कार्टून के ऊपर हम लोग नजर डालेंगे और इस कार्टून से रिलेटेड आर्टिकल भी है यहाँ पर जो बात की जा रही है अयोध्या वाला मैटर, तो यहाँ पर इसको हम लोग देख लेंगे। तो एक अच्छा आर्टिकल आप लोग इसको बोल सकते हैं, वो एक अच्छा कार्टून आप लोग बोल सकते हैं, काफी अच्छे से चीजों को डिटेल में एक्सप्लेन कर रहे हैं, तो इसके बारे में जानेंगे। कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड यहाँ पर डेटा है, कहाँ पर क्या चल रहा है, क्या केसेस चल रहे हैं, तो ये सारी चीजें हम लोग देख ही रहे हैं। साइड वाला जो आर्टिकल है ये भी हिस्टोरिकली काफी इंपॉर्टेंस यहाँ पर रखता है, इसके बारे में मैं आप लोगों को यहीं पर ही बता के चलूंगा। आप लोगों ने पढ़ा होगा अपनी हिस्ट्री में वर्ल्ड वार सेकंड के बारे में, तो जो वर्ल्ड वॉर सेकंड यहाँ पर देखने को मिली थी, तो उस टाइम पर एक काफी एक इंपॉर्टेंट इवेंट है जिसने पूरे वर्ल्ड को दहला कर रख दिया था, वो था हिरोशिमा एंड नागासाकी। हिरोशिमा और नागासाकी ये जापान की सिटीज थी जिनके ऊपर USA यानी कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के द्वारा बॉम्ब गिराया गया था, यानी कि जो USA है यहाँ पर उसके द्वारा जापान की सिटीज के ऊपर बॉम्ब गिराया गया था। ये है यहाँ पर जापान, इसमें हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर। तो ये जो इवेंट यहाँ पर देखने को मिला था ये था 6 अगस्त और 9 अगस्त को, यानी कि हिरोशिमा पर ये था यहाँ पर 6 अगस्त को और 9 अगस्त को था नागासाकी पर। तो उसके चलते यहाँ पर जापान ने सरेंडर कर दिया था क्योंकि इतनी ज्यादा त्रासदी वहां पर देखने को मिली थी। तो इसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है गांधी जी के आइडियाज के बारे में, कि जब गांधी जी के बारे में हम लोग बात करते हैं उस टाइम पर कि गांधी जी ने इसके ऊपर क्या कमेंट किया, तो उसके बारे में यहां पर राइटर बोलते हैं कि गांधी जी ने इसके ऊपर कोई कमेंट नहीं किया था, गांधी जी उस टाइम पर यहां पर चुप थे, यानी कि उन्होंने शांति बनाए रखना ज्यादा बेटर समझा। पर लेकिन जब आगे चलकर वो यहां पर आगे चलकर उनसे क्वेश्चन पूछा गया कुछ टाइम बाद में, तो आपने इसके ऊपर कोई कमेंट क्यों नहीं किया, उन्होंने बोला कि देखिए कई बार ना चुप रहना ज्यादा बेटर होता है। जैसे कि मान लीजिए अगर किसी के अगर किसी के साथ में कुछ गलत काम हो गया है, हम लोग उसको बढ़ा चढ़ाकर बोल रहे हैं, उसके बारे में उल्टी सीधे कमेंट कर रहे हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है, उसकी वजह से वो चीज और ज्यादा बढ़ जाती है, वायलेंस सोसाइटी में और ज्यादा यहां पर बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो उन्होंने कहा कि मैं नहीं चाहता कि मुझे एटॉमिक बम पे बोलना चाहिए, I feel I must not speak on the atomic bomb, क्योंकि इस तरीके से अगर मैं कुछ कर नहीं सकता उसके बारे में तो मुझे बोलना नहीं चाहिए। यानी कि कहने का मतलब यह कि हर एक इंसान आज के डेट में भाषण देता हुआ आप लोगों को नजर आएगा, पर लेकिन बहुत कम इंसान ऐसे हैं जो कि उस पर्टिकुलर मुद्दे पर कुछ काम भी करते हुए आप लोगों को नजर आएंगे। तो यही बात गांधी जी के द्वारा बोली गई है कि जब मैं उस मुद्दे पर कुछ कर नहीं पा रहा हूं, जिस दिन मैं कुछ करने लायक होऊंगा उस मुद्दे पर मैं कुछ कर पाऊंगा, मैं तभी उसके बारे में कुछ बोलूंगा। इस तरीके से बोलना एक तरीके से वो नहीं कहते हैं कि एक तरीके से आग में घी डालने वाली बात होगी, उस एक तरीके से इस, इस इंसिडेंट के बारे में और ज्यादा नेगेटिव कमेंट होने स्टार्ट हो जाएंगे।
तो ये बात बोलकर गांधी जी ने अपनी बात जो थी वो साइड में कर दी। तो उस टाइम पर यहाँ पर सिचुएशन ये है कि देखिए जो बॉम्ब गिराए गए थे वो USA के द्वारा गए थे, तो USA काफी पावरफुल कंट्री था और जापान के ऊपर यहाँ पर बॉम्ब यहाँ पर गिराए गए थे। तो हर एक इंसान यहाँ पर उस टाइम पर जो था ऑल ओवर वर्ल्ड जो था वो दो खेमे में डिवाइड हो गया था। एक तो उसको क्रिटिसाइज कर रहा था और दूसरा जो था जो उसको एक तरीके से सही सही बोल रहा था कि सही हुआ वरना और बुरी कंडीशन होती। तो इस तरीके से यहाँ पर जो डिवीजन देखने को मिला, तो उसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है कि गांधी जी के द्वारा जो स्टेटमेंट यहाँ पर दी गई वो स्टेटमेंट जो थी वो उसको शांत बनाए रखने की बात कर रहा था। तो इसी तरीके से हमेशा कभी भी किसी भी मुद्दे पर हम लोगों को ऐसा नहीं है कि आनन फानन में कोई भी कमेंट कर देना चाहिए, वो आगे चलकर बहुत ज्यादा नुकसान सोसाइटी को पहुंचा सकता है। तो यहां से भी आप लोग कुछ चीजें सीख सकते हैं, ऐसा बताने की कोशिश यहां पर की गई है। तो आइए पहले यहाँ पर USA के जो डोनाल्ड ट्रंप हैं, यानी कि USA के जो प्रेसिडेंट है चाचा डोनाल्ड ट्रंप साहब, इनके बारे में यहाँ पर बात करते हैं। और हाँ, कई सारे बच्चे यहाँ पर पूछ रहे हैं कि सर क्या अब आंसर राइटिंग बंद कर देना चाहिए। तो देखिए जो बच्चे फर्स्ट टाइम प्रीलिम्स दे रहे हैं या फिर जो बच्चे सेकंड टाइम प्रीलिम्स दे रहे हैं, जिनको लगता है कि उनका प्रीलिम्स पर ज्यादा पकड़ नहीं है, तो वो आंसर राइटिंग यहाँ पर बंद कर सकता है। जिसको लगता है कि उसको बहुत ज्यादा टाइम लग रहा है अभी भी यहाँ पर आंसर लिखने में, तो वो आंसर राइटिंग बंद कर सकता है। और जिसको लग रहा है कि आंसर जो है एक तरीके से उसको ज्यादा टाइम नहीं लग रहा है, एक आंसर लिखने में जस्ट उसको पंद्रह से बीस मिनट लग रही है, उससे ज्यादा उसका टाइम नहीं लग रहा है, तो वो आंसर कंटिन्यू कर सकता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, तो एक महीना पहले छोड़ दीजिएगा। जिसको लगता है कि हाँ उसका टाइम ज्यादा लग रहा है और ज्यादा उसका टाइम जो है यहाँ पर अभी प्रीलिम्स में उसकी पकड़ नहीं है, जिसको लग रहा है कि प्रीलिम्स के ऊपर पकड़ बनी हुई है, प्रीलिम्स तो क्लियर हो ही जाएगा, तो वो आंसर राइटिंग कंटिन्यू कर सकता है। ये आप लोग डिसाइड कर लीजिएगा कि आप लोग की स्टेज कैसी है यहाँ पर। ठीक है, मैं ये नहीं, क्योंकि मैं बोलूंगा तो वो सबके लिए इक्वल हो जाएगा, तो वो सही नहीं है यहाँ पर इस तरीके से बोलना। तो आप लोग डिसाइड कर लीजिए, अगर आप लोग का प्रीलिम्स अच्छा खासा आप लोगों ने पकड़ बना रखी है, अच्छे खासे मार्क्स आप लोगों के आ रहे हैं, तो आप लोग यहाँ पर एक तरीके से आंसर राइटिंग को कम से कम एक आंसर आप लोग कंटिन्यू कर सकते हैं। पर अगर आप लोगों को लग रहा है कि आप लोगों का जो प्रीलिम्स है वो बिल्कुल भी सही नहीं है, तो सारी चीजें छोड़ छाड़ कर आप प्रीलिम्स के पीछे लग जाइए, ज्यादा दिन नहीं बचे हुए हैं, क्योंकि अगर प्रीलिम्स ही नहीं क्लियर हो पाएगा तो आगे फिर कोई मतलब ही नहीं है किसी भी काम को अटेम्प्ट करने का। तो ये बातें आप लोगों को थोड़ी ध्यान में रख के चलनी पड़ेगी। ठीक है, तो ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आप लोग किस स्टेज पर है, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। और वो कैसे पता चलेगा, आप लोगों के जो जो भी आप लोग यहाँ पर प्रीलिम्स के लिए पुराने क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट कर रहे हो उनके बेस पर अपने आप को देखिए। अगर आप लोगों के जो मार्क्स हैं वो 100 से या 110 से अबोव आ रहे हैं तो आप लोग आंसर राइटिंग कंटिन्यू कर सकते हैं और लगभग अभी 15-20 दिन और। और अगर उसके कम आ रहे हैं आप लोगों के नाइंटीज़ में एटीज़ में उसके नीचे जा रहे हैं, तो आप लोग थोड़ा सा फोकस दीजिए, थोड़ा सा और ज्यादा फोकस दीजिए प्रीलिम्स के ऊपर, फैक्ट्स फिगर रिविजन के ऊपर, उन सब चीजों के ऊपर। ठीक है, करंट अफेयर को कंटिन्यू रखिए। करंट अफेयर एक ऐसा पार्ट है जो कि जैसे अभी यहाँ पर H1B visa के बारे में बात आ गई, पहली बार तो हो नहीं रहा है, पीछे की भी न्यूज है तो इसका रिवीजन अभी होगा। अभी अयोध्या के बारे में आप लोगों से बात करूंगा तो वो आज की न्यूज तो है नहीं, वो पीछे की न्यूज है। तो ये करंट अफेयर जो न्यूज़पेपर होता है ये कंटिन्यू रखिए, क्योंकि ये तो आप लोगों को एंड तक फायदा पहुंचाता रहेगा। तो इसके लिए आधा घंटा लगभग आप लोग निकाल लीजिए, आधा घंटा पैंतीस चालीस मिनट, तो वो आप लोग वैसे नहीं बैठकर एक जगह आप लोग कुछ करना है, आप लोग उसको चलते फिरते भी, भी सुन सकते हैं। टोटल अपना प्रैक्टिस पर पूरा फोकस दीजिए कि प्रैक्टिस आप लोगों को कैसे करनी है। तो पूरा फोकस ज्यादा से ज्यादा आप लोगों का प्रैक्टिस पर होना चाहिए, सारी प्रैक्टिस आप लोग करते रहिए जिस भी तरीके से आप लोग अपना लेकर चल रहे हैं चीजों को। इसके ऊपर कई सारी वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं मैं कि किस तरीके से क्वेश्चन पेपर प्रैक्टिस आप लोगों को करनी चाहिए।
किस तरीके से अटेम्प्ट आप लोगों को करना चाहिए। और जो क्वेश्चन वाली वीडियो आती है, जो एमसीक्यू वाली वीडियो आती है मॉर्निंग में चार बजे हमारी, उसमें भी मैं आप लोगों को बताता हूं कि आप लोगों को किस तरीके से पहले क्वेश्चन पढ़िए, उसके बाद में चीजों को आप लोग आंसर देखिए, अटेम्प्ट कीजिए, ताकि एग्जाम जैसा आप लोग फील करें, ठीक है। तो वो चीजें, कई सारे डाउट थे बच्चों के माइंड में, तो उसको आप लोग ध्यान रखिए। तो इस तरीके से अगर कोई देखिए कमेंट बॉक्स में कोई कुछ पूछता है ना, आप लोग भी उसकी थोड़ी हेल्प किया करो, ठीक है। एक दूसरे की हेल्प करोगे तभी तो चीजें और अच्छे से समझ पाओगे, और उसी जॉब के लिए आप लोग तैयारी कर रहे हो जिसमें आप लोगों को सबकी हेल्प करनी है। तो अभी से ही वो नेचर आप लोग डेवलप करिए, आप लोगों को आगे भी फायदा मिलेगा उसका। बात की जा रही है यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप साहब के बारे में, तो डोनाल्ड ट्रंप साहब के द्वारा H one B visa holder जो हैं उनको यहाँ पर अभी रोका जा रहा है ताकि अमेरिकन जो लोग हैं उनको जॉब प्रोवाइड कराई जा सके। यानी कि इनको ये लगता है कि बाहर के लोग आकर इनकी जॉब लेकर चले जाते हैं, इसीलिए यहाँ पर ये चीजों को रोकने की बात कर रहे हैं। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा यहाँ पर कुछ वीजा के बारे में, जिससे आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है किससे रिलेटेड कौन सा वीजा है। H वन बी वीजा जो है यहाँ पर ये ये स्किल्ड वर्कर के लिए आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो कि वाइडली ग्रांट किया जाता है लार्ज स्केल पर हमारी कंट्री के लोगों के लिए। यानी कि एच वन बी वीजा अगर एक साल में प्रोवाइड कराए जा रहे हैं जो भी वीजा है, उनमें से सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट जो लोग हैं वो इंडियन आप लोगों को देखने को मिलेंगे जो भी ये वीजा होल्डर होंगे। तो यानी कि कहने का मतलब ये, अगर इस वीजा के ऊपर कोई इंपैक्ट पड़ता है तो इनडायरेक्ट वे में हमारी कंट्री के ऊपर काफी इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर आएगा। एच टू वीजा जो रहता है यहाँ पर एच टू बी वीजा, ये इशू किया जाता है सीजनल वर्कर के लिए, यानी कि पर्टिकुलर सीजन में जो काम करने के लिए आते हैं तो उनके लिए यहाँ पर ये बेसिकली यूज किया जाता है। एल वन वीजा जो है यहाँ पर ये इंट्रा कंपनी ट्रांसफर है। जैसे कि आप लोग बात करते हैं गूगल के बारे में, गूगल का एक ऑफिस हो गया इंडिया में, एक ऑफिस उसका मान लीजिए USA के अंदर देखने को मिल रहा है, तो अपने एक ऑफिस इंडिया के ऑफिस से यहाँ पर USA के ऑफिस में अगर किसी इंप्लॉय को ट्रांसफर करना है तो इस टाइम पर यहाँ पर एल वन वीजा होता है। जे वन वीजा जो होता है यहाँ पर स्टूडेंट के लिए रहते हैं, स्टूडेंट स्टडी और वर्क, यानी कि जो स्टूडेंट वहां पर जाना चाहते हैं और वर्क भी करना चाहते हैं और स्टडी भी करना चाहते हैं तो उनके लिए जे वन वीजा यहाँ पर देखने को मिलता है। तो एक तरीके से वर्क और स्टडी दोनों साथ में मिल जाते हैं। अब यहाँ पर यह काफी इंपॉर्टेंट वीजा है जो कि डायरेक्ट कनेक्ट होता है यहाँ पर एच वन बी वीजा से। अगर मान लीजिए आप लोग यहाँ पर गूगल में काम करते हैं और गूगल में काम करते हुए आप लोगों को यहाँ पर USA में काम करने का मौका मिल गया, ठीक है, तो एक तरीके से आप लोग इंडियन हैं और आप लोगों को USA में काम करने का मौका मिल गया, तो स्किल्ड वर्कर हैं आप लोग, तो एच वन बी वीजा हो गया। आप लोगों के साथ में आप लोगों की हस्बैंड या वाइफ आप लोगों की यहाँ पर यारी आप लोगों के साथ में जो आप लोगों के ऊपर डिपेंडेंट है, आप लोगों के बच्चे हो गए, तो उनको एच वन बी वीजा लेना पड़ेगा वहां पर जाने के लिए। तो इनडायरेक्ट वे में अगर एच इनडायरेक्ट वे में अगर एच वन बी वीजा को यहाँ पर रोक दिया जा रहा है USA में, तो इनडायरेक्ट वे में एच वन बी वीजा की कमी हो जाएगी यहाँ पर, इसको भी लेने वाले कम मिलेंगे क्योंकि ये इसी के ऊपर डिपेंडेंट है यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर देखिए, सॉरी एच फोर वीजा जो है यहाँ पर ये इसके ऊपर डिपेंडेंट है एच वन बी वीजा के ऊपर, उल्टा बोल दिया मैंने, ठीक है। यानी कि जो एच वन बी वीजा वाले स्किल्ड वर्कर हैं उनके हस्बैंड और वाइफ भी वहां पर जाएंगे उनके साथ में, तो इस तरीके से समझिएगा तो एच फोर वीजा जो है उसमें भी कमी आ जाएगी, लोग उसको भी नहीं लेंगे और सबसे ज्यादा इंडियन इसका यूज करते हैं, तो इसी के चलते यहाँ पर यह बात की जा रही है। तो समझ लेते हैं आखिर इनका दिमाग खराब क्यों हो रहा है यहाँ पर, वो समझ लेते हैं। आप लोगों को मैंने अभी दिखा USA जो है ऑल ओवर वर्ल्ड में सबसे ज्यादा जो कोरोना वायरस के केस देखने को मिल रहे हैं। तो पहली तो बात यहाँ पर यह इनकी समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे लोगों को यहाँ पर समझाना है।
कि इतनी बुरी हरकत USA की देखने को मिल रही है, तो यहां पर इस टाइम पर डोनाल्ड ट्रंप को कैसे लेकर चलना है। तो पहला तो मुद्दा यहां पर ये हो गया। दूसरा मुद्दा यहां पर ये बता रहे हैं, आज की डेट में अगर आप लोग चीजों को काउंट करके चलते हैं तो इंपॉर्टेंट फैक्ट यहां पर आप लोगों को ये देखने को मिलेगा कि इलेक्शन आ रहे हैं अभी नवंबर के महीने में, तो कुछ ना कुछ तो लोगों के लिए होना चाहिए ना बोलने के लिए। बहुत सारे ऐसे वादे इनके द्वारा पूरे किए गए, जैसे इनके द्वारा बोला गया था पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट से बाहर निकल जाएंगे तो ये निकल गए। इनके द्वारा बोला गया था ईरान न्यूक्लियर डील से बाहर निकल जाएंगे तो ये निकल गए। पर लेकिन कुछ और इनके ऐसी तरीके से यहाँ पर इनके द्वारा प्रोमिस किया गया था कि एक तरीके से वो पूरे नहीं कर पाए हैं। अफगानिस्तान से बाहर निकलने वाली बात है, कंप्लीटली यहां पर इंप्लीमेंट नहीं कर पाए, तो उसके बारे में आप लोग बोल सकते हैं। तो इस तरह कई सारे मुद्दे यहां पर है। बीमारी भी एक तरीके सर पर चढ़कर बोल रही है, तो चाइना को टारगेट कर रहे हैं इसीलिए बार बार यहां पर ये, ताकि लोग जो है उनका जो ध्यान है वो इलेक्शन के मुद्दों को ध्यान में रखते हुए आगे एक तरीके से भटकाया जा सके और अनएम्प्लॉयमेंट और जो दूसरे मुद्दे हैं कंट्री के अंदर कोविड नाइन्टीन जिससे इनकी इमेज खराब होती है उसको रोका जा सके। तो ये यहां पर कोशिश की जाती है हर एक पॉलिटिशियन के द्वारा हर एक कंट्री के अंदर में। तो डोनाल्ड ट्रंप साहब के द्वारा यहां पर एक तरीके से फिर से अपना रवैया दिखाना स्टार्ट किया गया इलेक्शन को ध्यान में रखते हुए। तो इनके द्वारा बोला गया कि H1B visa जो है यहाँ पर वो एक तरीके से सस्पेंड किया जा रहा है, यहाँ पर अब H1B visa यहाँ पर नहीं दिया जाएगा। ये चाहते हैं कि अमेरिकन लोगों को ही यहाँ पर ये अभी जॉब मिले। तो इस तरीके से जो क्रूशियल ईयर है इलेक्शन का उसमें इनके द्वारा ये स्टेप उठाया गया। तो इसके चलते जो USA के प्रेसिडेंट है उनके द्वारा बोला गया कि स्किल्ड फॉरेन वर्कर जो है हमारी कंट्री में काम करने आते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से हमारी कंट्री में इनकी तादाद काफी ज्यादा बढ़ रही है और हमारी कंट्री के जो लोग हैं उनको यहाँ पर जॉब नहीं मिल पा रही है, क्योंकि जो बाहर के लोग यहाँ पर जॉब करने आ रहे हैं बड़े सस्ते में यहां पर जॉब कर लेते हैं, इसलिए हमारी कंट्री में चीप लेबर रहती है। तो चीप लेबर के चक्कर में हम लोग चीप फॉरेन लेबर के चक्कर में अपनी कंट्री के लोगों को जॉब नहीं दे पा रहे हैं, तो इसके चलते हम लोग को यहां पर इसको रोकना पड़ेगा H1B visa को। इंडिया जो है 60 से 70% इंडियन को यह वीजा मिलता है, तो इसलिए हमारी कंट्री के ऊपर काफी इंपैक्ट पड़ने वाला है। जो IT company है हमारी कंट्री में बेस, उनके ऊपर भी काफी इंपैक्ट पड़ने वाला है। तो इससे इंडिया और जो USA के बीच में जो इलेक्ट्रॉनिक जो सॉरी इकोनॉमिक जो बायलैटरल रिलेशन है, यानी कि इकोनॉमी के लेकर हमारे और USA के बीच में जो रिलेशन है उसके ऊपर भी कई सारी बातें आप लोगों को यहां पर होती हुई नजर आएंगी, कई सारे मुद्दे उठते हुए नजर आएंगे। यानी कि कहने का मतलब यहां पर यह, अगर USA यहां पर कोई ऐसा स्टेप उठाएगा तो हम लोगों को भी सोचने के लिए मजबूर होना पड़ेगा, क्योंकि हमारी कई सारी कंपनी ऐसी हैं जो USA में काम कर रही हैं और USA में वहां पर जॉब प्रोवाइड करा रही हैं, जो IT company है हमारी कंट्री की। तो इस तरीके से हमारी कंट्री वहां पर जाकर उनको जॉब प्रोवाइड करा रही है, वो हमारे ही लोगों को वहां पर एक तरीके से वीजा प्रोवाइड नहीं करा रहे हैं जॉब करने के लिए। तो ये कहीं ना कहीं सोचना पड़ेगा इंडिया को भी कि इंडिया किस डायरेक्शन में चल रहा है। तो एक तरीके से जो कॉर्पोरेट इंडिया है वो इन्वेस्ट कर रहा है USA की इकोनॉमी में जॉब क्रिएट करने के लिए। तो ये एक तरीके से इंडिया को अब सोचना पड़ेगा कैसे उसको लेकर चलना है, क्योंकि USA में जैसे डोनाल्ड ट्रंप का रवैया रहता है तो काफी एक तरीके से प्रॉब्लम क्रिएट करने वाला रवैया है। फेसबुक हो गया, गूगल हो गया, या फिर कोई और बड़ी कंपनी हो गई, उन माइक्रोसॉफ्ट हो गया, इनके द्वारा हमेशा बोला जाता है कि ये ऐसा रवैया यहां पर ये सही नहीं है। हमारी कंट्री की जो इकोनॉमी में यहां पर आज के डेट में जो जो इमिग्रेंट लोग आ रहे हैं वहां पर, वो जिस तरीके से पे कर रहे हैं तो उसको आप लोग एक तरीके से उनका thanks आप लोगों को बोलना चाहिए, ये सही रवैया नहीं है यहां पर हमारे प्रेसिडेंट का।
अप्रैल 2020 में डोनाल्ड ट्रंप साहब के द्वारा अनाउंस किया गया था सस्पेंड करने के लिए ग्रीन कार्ड। ग्रीन कार्ड क्या होता है, एक तरीके से रेजिडेंशियल का एक तरीके से यहाँ पर प्रूफ मिल जाता है USA में रहने के लिए। वहां पर नॉर्मली देखिए लोग भी कुछ ऐसी हरकतें करते हैं, जॉब करने के लिए जाते हैं USA में, वो पहले लेते हैं, मान लीजिए पहले उन्होंने ही लिया यहाँ पर ये वाला वीजा, ठीक है, जॉब करने के लिए गए तो उन्होंने लिया यहाँ पर ये H1B visa. तो इसी के साथ में इनके घर वाले भी पहुंच गए एच फोर वीजा लेकर। तो आगे चलकर काम करते करते यहाँ पर जुगाड़, जो नहीं कहते कि जुगाड़ लगाकर, तो जुगाड़ लगाकर ये ग्रीन कार्ड ले लेते हैं वहां पर रहने के लिए। तो इसी के चलते यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप साहब काफी परेशान है इस चीज को लेकर, तो उसको भी उन्होंने अभी यहाँ पर रोकने की बात की गई थी। पेंडेमिक क्राइसिस एक तरीके से मार घेरी रहा है USA के ऊपर, तो अपोजिशन जो डोनाल्ड ट्रंप साहब के ऊपर क्वेश्चन मार्क लगा रहे हैं कि इनकी वजह से हमारी कंट्री जो है ये आज के में इतना लार्ज स्केल पर पेंडेमिक की चपेट में आ गई। और अभी कल मैं इनका एक ट्वीट देख रहा था ट्विटर पर, तो इन्होंने बोला कि स्कूल को ओपन करने जा रहे हैं, तो ये फिर से बार बार एक ही बात लिखते हैं कि आओ अमेरिका को फिर से महान बनाते हैं। <laughs> तो देखिए बोलने से इस तरीके से महान बनने लगते हैं, तो पता नहीं एक तरीके से कौन क्या आज के डेट में बना बैठा। करने से महान बनता है इंसान, अगर कुछ काम करेगा, काम करेगा नहीं बस बोलने का खाएगा तो फिर कोई कुछ नहीं होने वाला है। मेहनत करनी पड़ेगी, कंफर्ट जोन से अपने आप को बाहर निकालना पड़ेगा, तभी इंसान जो है वो सही डायरेक्शन में कुछ अचीव कर पाएगा। तो इस तरीके से यहां पर समझ सकते हैं। तो बात जो की जा रही है वो बोला जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं उनके द्वारा बोला गया कि नवंबर थ्री, यहां पर देखिए देर हाई पॉसिबिलिटी कि वोटर इनको पनिश करेंगे नवंबर थ्री को, क्योंकि नवंबर थ्री को जब यहां पर इलेक्शन होंगे तो जितना इरिटेट आज के डेट में USA के वोटर खुद इनसे हो चुके हैं, शायद ही कोई और इनसे इतना एक तरीके से इरिटेट होगा। ऑल ओवर वर्ल्ड तो इरिटेट हो ही रहा है इनकी हरकतों की वजह से, पर लेकिन यहां पर भी काफी ज्यादा इरिटेशन देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ट्रंप साहब हैं अभी उनके बारे में अगर बात करें तो कई सारी चीजें देखने को मिलती हैं। इमिग्रेंट को लेकर कई बार उल्टी सीधे कमेंट करते हुए नजर आते हैं, सोसाइटी में रंग भेद की नीति को लेकर भी कमेंट करते हैं, काले ब्लैक और व्हाइट के ऊपर भी है। तो आज की डेट में नहीं, ऐसा USA में पहले से होता हुआ है कि USA में जो सोसाइटी है वो काफी पोलराइज हो जाती है, पर लेकिन डोनाल्ड ट्रंप के साहब के टाइम पर काफी ज्यादा पोलराइजेशन यहाँ पर बढ़ गया है और अब की बार यहाँ पर ये कम होता हुआ भी नजर नहीं आ रहा है। यानी कि डोनाल्ड ट्रंप साहब जो है वो गलत मुद्दों को उठा रहे हैं, जो डेवलपमेंट के, इंप्लॉयमेंट के और जो अपनी कंट्री को सही डायरेक्शन में ले जाने वाले मुद्दे हैं उनके ऊपर बात नहीं कर रहे हैं, उन मुद्दों पर बात करें जिससे लोगों के अंदर रोष घुसे, एक तरीके से गुस्सा है उनको, और फिर उसका ये यूटिलाइजेशन कर सकें जिस तरीके से हर एक कंट्री में इलेक्शन के टाइम पर किया जाता है। तो वही नीति डोनाल्ड ट्रंप साहब यहां पर अपनाना चाहते हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल है काफी इंटरेस्टिंग आर्टिकल आप लोग बोल सकते हैं, अगर थोड़ा सा आप लोग हिस्ट्री जानते हैं तो आप लोग यहां पर इसको समझ पाएंगे। ये पर्सनैलिटी है लाल कृष्ण आडवाणी साहब और यहां पर है हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर मोदी जी। आज की डेट में भी लाल कृष्ण आडवाणी साहब के ऊपर यहाँ पर केस चल रहा है अयोध्या वाले मुद्दे को लेकर, यानी कि बाबरी मस्जिद के डिमोलिशन को लेकर। पर लेकिन जब यहाँ पर बात आती है बाबरी मस्जिद को लेकर तो हमेशा लाल कृष्ण आडवाणी का नाम सामने आता है कि इनके द्वारा वो मस्जिद यहाँ पर तुड़वाई गई थी। पर लेकिन जब मंदिर बनाने की बात यहाँ पर आई तो सारा सहरा जो है वो यहाँ पर मोदी जी के सर पर आ गया। तो आप लोगों ने अगर थोड़ा सा हिस्ट्री को पढ़ा है, थोड़ा सा आप लोगों ने चीजों को फॉलो किया है, तो जब आप लोगों को याद होगा कि 2002 में जब गुजरात के अंदर दंगे हुए थे तो यहाँ पर उस टाइम पर हमारी कंट्री के जो प्राइम मिनिस्टर थे वो अटल बिहारी वाजपेयी जी थे। तो अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा बोला गया था कि एक तरीके से यहाँ पर मोदी जी को जिस टाइम पर चीफ मिनिस्टर थे गुजरात के, उनको हटा देना चाहिए। यानी कि एक तरीके से उस टाइम पर जब इनके द्वारा बोला गया अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा कि ये सही तरीका नहीं है काम करने का। तो उस टाइम पर मोदी जी को जो बचाया गया था वो आडवाणी साहब के द्वारा बचाया गया था, यानी कि आडवाणी जी के द्वारा यहाँ पर बोला गया कि कोई नहीं, गलती हो जाती है। तो उस तरीके से जो प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराई गई थी मोदी जी को वो आडवाणी साहब के द्वारा प्रोवाइड कराई गई थी। और आगे चलकर फिर मुद्दा यह हुआ कि प्राइम मिनिस्टर कौन बनेगा, तो आडवाणी साहब प्राइम मिनिस्टर बनना चाहते थे, तो मोदी जी जो है आडवाणी साहब के सर पर पैर रखकर प्राइम मिनिस्टर बन गए। तो उसके चलते मोदी जी और आडवाणी जी के बीच में काफी रस्साकसी चलती रहती है, न्यूज में भी आप लोगों ने कई बार देखी होगी। और अब यह मुद्दा है यहाँ पर अयोध्या वाला, बाबरी मस्जिद वाला। तो जो सारी एक तरीके से नाम आता है कि किसने ये काम करवाया, किसने यहाँ पर ये इस तरीके की एक्टिविटी करवाई है, तो सबसे पहले नाम आता है यहाँ पर आडवाणी साहब का। और आडवाणी साहब के ऊपर यहाँ पर केस भी चल रहा है। तो आडवाणी साहब के सर पे आ गए यहाँ पर कांटे के तार और मोदी जी के सर पर आ गया मंदिर का सहरा। तो ये चीजें यहाँ पर दिखाने की कोशिश की जा रही है। यानी कि कहने का मतलब यहाँ पर यह कि एक तरीके से जो है जहमत उठाई किसी और ने और जो है फायदा उठा गया कोई और। तो ये यहाँ पर ये कार्टून दिखाने की बात कर रहे हैं। तो काफी इंटरेस्टिंग वे में यहाँ पर हिस्ट्री को भी दिखा रहा है ये कार्टून, अगर आप लोग इसको ढंग से समझेंगे, अगर हिस्ट्री के बारे में आप लोगों को नॉलेज है तो ठीक है। क्योंकि क्या कंडीशन देखने को मिलती है वो स्पीच मैंने कई बार सुनी है, जब यहाँ पर जब अटल बिहारी जी वाजपेयी जी जब यहाँ पर ये कमेंट कर रहे थे इन चीजों को लेकर कि सही नहीं है इस तरीके से कि एक पर्टिकुलर लीडर को इस तरीके की चीजें जो हैं वो सही तरीके से, इस तरीके की चीजें सही नहीं है, नहीं करनी चाहिए ऐसी एक्टिविटी किसी पर्टिकुलर लीडर को। तो आडवाणी साहब के द्वारा वहां पर सेव किया गया था। तो वही बातें हैं, तो इसी के ऊपर यहाँ पर आर्टिकल है, ये जो बात की जा रही है अयोध्या वाला। अयोध्या का आर्टिकल हालांकि एक अलग एक अलग डायरेक्शन यहां पर दिखा रहा है, ये मीडिएशन के बारे में यहां पर बात कर रहे हैं, मीडिएशन पैनल के बारे में यहां पर बात कर रहे हैं। तो उसके बारे में हम लोग जानेंगे। देखिए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा 8 मार्च को लास्ट ईयर एक मीडिएशन पैनल बनाया गया था, मीडिएशन कमेटी जिसको आप लोग बोलते हैं। उन्होंने बोला था कि अयोध्या बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि डिस्प्यूट जो लड़ाई है यहां पर, ये अयोध्या बाबरी मस्जिद को लेकर यहां पर ये सारी चीजें 3 मेंबर की एक कमेटी बनाई गई जिसमें जस्टिस थे यहां पर, ये थे इब्राहिम कलीफुल्ला, फॉर्मर जज थे ये कोर्ट के जो कि रिटायर हो चुके थे। दूसरे थे श्री श्री रविशंकर साहब, तीसरे थे यहां पर जो आर्टिकल लिख रहे हैं इनका नाम है श्री राम पांचू, ठीक है। तो ये तीसरी पर्सनैलिटी थे जो कि एक एडवोकेट थे। ये 3 मेंबर की कमेटी बनाई गई और इनको बोला गया कि हिंदू और मुस्लिमों को बैठाओ और उनके बीच में कैसे मध्यस्थता आप लोग कर सकते हैं, मीडिएशन आप लोग कर सकते हैं, एक सोल्यूशन निकाल कर लेकर आओ। तो ये बात यहां पर उस टाइम पर की गई। तो ये जो कंडीशन थी जब यहां पर रिजल्ट देखने को मिला तो उसी के बारे में हम लोग यहां पर अभी बात करेंगे। तो यहां पर बोला गया कि जो एक तरीके से जो मीटिंग है वो कई सारी पार्टी जो थी साथ में आई, ठीक है, अलग अलग भी कई सारी पार्टियों से बात की गई, अलग अलग केस को देखा गया, तो कई तरीके से यहां पर बात करने की बात की गई। जो इनिशियल टाइम इसके लिए दिया गया था 2 महीने दिया गया था, बाद में एक्सटेंड कर दिया गया 15 August 2019 तक, और फिर बाद में इसको एक्सटेंड कर दिया गया आगे और, ठीक है ना, कोर्ट के द्वारा एडवांस कर दिया गया यहां पर इसको आगे चलकर, ठीक है। यानी कि पहले यहां पर यह था, फिर इसको और भी आगे बढ़ाया दिया, पहले जुलाई था, फिर इसको अगस्त कर दिया गया और फिर यहां पर आगे चीजें और देखने को मिली। फिर जब यहां पर बात करें तो यहां पर ऑल पार्टी जब एग्रीमेंट पर नहीं पहुंची तो कोर्ट के द्वारा हियरिंग स्टार्ट कर दी 6 अगस्त को। तो यहां पर जो मिड सितंबर में यहां पर रिक्वेस्ट किया गया ऑल पार्टी से कोर्ट के अंदर कि अपना जो जो भी रिजेप्शन है आप लोग मीडिएशन के लिए उसके बारे में यहां पर एक तरीके से बात की गई। तो फिर एंड ऑफ द अक्टूबर यहां पर जो कंक्लूजन निकल कर आया तो सेवरल जो पार्टीज थी उनके द्वारा जो भी उनके द्वारा चीजें सोची गई थी, जो फॉर्मूले सेटल किए गए थे वो सारी बातें कोर्ट के सामने रख दी। कोर्ट ने भी आगे चलकर अपना जजमेंट सुना दिया यहाँ पर, ये नवंबर 9 2019 में डिस्प्यूट को लेकर। तो उसके कोर्ट के द्वारा जो डिसीजन सुनाया गया, बोला गया कि जहां पर आज के डेट में मस्जिद है, यहां पर मंदिर था, बाबर के द्वारा उस मस्जिद को तोड़ा गया और मंदिर बनाया गया, तो इसलिए ये जो लैंड है यहाँ पर ये मंदिर के एलोकेशन के लिए दी जाएगी, मंदिर को बनाया जाएगा यहाँ पर। बाकी जो इसके अलावा जो दूसरी जगह जमीन यहां पर दी जाएगी लगभग 5 एकड़, जो कि ये जमीन है इससे भी कई गुना इससे भी ज्यादा जमीन यहां पर दी गई जो मुस्लिम कम्युनिटी को अपनी मस्जिद बनाने के लिए अलग से एक जगह रखना यहां पर सही नहीं था। अच्छी बात यहां पर क्या देखने को मिली जजमेंट की, कि ये जजमेंट जो था, इस जजमेंट की वजह से कोई भी खून खराबा हमारी सोसाइटी में देखने को नहीं मिला। अच्छी बात यहां पर बस मुझे ये लगी इसकी। हालांकि कई सारे लोगों के द्वारा क्रिटिसाइज किया गया कि हिंदूज के फेवर में जजमेंट आया, पर लेकिन फिर भी शांति बनी रही सोसाइटी में, तो ये एक अच्छी बात आप लोग बोल सकते हैं, वरना कई सारे लोगों की जान जा सकती थी रिलीजन के नाम पर, और जिसको हम लोग बाद में समेट भी नहीं पाते, तो ये काफी बड़ा मुद्दा यहां पर एक बन जाता, क्योंकि रिलीजन जो है, रिलीजन के नाम पर बहुत सारी कंट्री में आसानी से लड़ाई कराई जा सकती है। तो सबसे अच्छी बात यहां पर ये रही, उस टाइम पर शांति बनी रही, तो उसके बारे में एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आप लोग यहां पर बोल सकते हैं। तो अभी यहां पर आज का दिन 5 अगस्त के दिन वहां पर उसका उद्घाटन किया जाना है। तो अभी हमारी सोसाइटी यहां पर डिवाइड हो चुकी है। देखिए यहां पर जो बेसिकली अंबेडकर को फॉलो करने वाले हैं, अंबेडकर साहब को, तो वो एक तरीके से इसको अपोज कर ही रहे हैं कि इस तरीके से आप लोगों को मंदिर नहीं बनाना चाहिए, इसके ऊपर इतना फोकस नहीं करना चाहिए। बाद में अभी देख लेना, अभी यहाँ पर ये कोविड नाइन्टीन भी चल रहा है, कई सारी प्रॉब्लम है। इसी के साथ में जो कट्टर हिंदू पंथी जो फॉलो करते हैं यहाँ पर इस पर्टिकुलर रिलीजन को, उनके द्वारा भी यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि 5 अगस्त जो सही टाइम नहीं है यहाँ पर इस पर्टिकुलर ये इवेंट के लिए, क्योंकि 5 अगस्त में माना जाता है कि जो गॉड भगवान है वो अभी आराम कर रहे हैं और अभी ये सही टाइम नहीं है, वो भी अपोज कर रहे हैं। तो पहली बार ऐसा देखने को मिल रहा है कि पॉलिटिकल लीडरशिप जो है यहाँ पर रिलीजन लीडरशिप के ऊपर हैवी पड़ गई है, वरना नॉर्मली ऐसा देखने को नहीं मिलता है। तो अब यहाँ पर एक अलग पॉलिटिकल एक रवैया यहाँ पर देखने को मिल रहा है हमारी कंट्री में, तो वो भी हम लोगों ने लास्ट आर्टिकल के अंदर यहाँ पर डिस्कस किया था। ठीक है, तो ये कुछ बातें इसके बारे में जिसके बारे में एक मोटा मोटा सा आइडिया आप लोग रखते हैं। बाकी और भी आर्टिकल आएंगे, आज उद्घाटन किया जाएगा, आगे कई सारे आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिलेंगे, तो उनके बारे में फिर हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट आर्टिकल की ओर चलते हैं। यहाँ पर बात की जा रही है लैंग्वेज ऑफ यूनिटी। अगर आप लोग बात करें चाइना में चाइनीज लैंग्वेज देखने को मिलेगी, फ्रांस में फ्रेंच देखने को मिलेगी, जापान में जापानीज देखने को मिलेगी। हर एक कंट्री में कोई ना कोई एक ऐसी लैंग्वेज है जो उसको यूनाइट करने का काम करती है। हमारी कंट्री में आप लोग कन्नड़, तेलुगु, तमिल, मलयालम, हिंदी, तो दुनिया भर की लैंग्वेज आप लोगों को देखने को मिल जाती है। कोई ऐसी सिंगल लैंग्वेज नहीं है जो कि यूनाइट कर सके, सबको एक जगह इकट्ठा बांध कर रख सके। हालांकि सबसे ज्यादा जो लोग लैंग्वेज बोलते हैं हमारी कंट्री में वो हिंदी स्पीकिंग लोग हैं, तो इसीलिए हमारे संविधान के निर्माताओं के द्वारा भी बोला गया था कि आराम आराम से हिंदी को पूरी कंट्री में इंप्लीमेंट किया जा सके, ताकि हम लोग एक तरीके से एक धागे में अपने आप को पिरो सके। पर लेकिन कुछ ऐसे राज्य हैं हमारी कंट्री में, साउथ इंडिया में, जैसे कि आप लोग बात कर सकते हैं तमिलनाडु, केरला वगैरह, ये ऐसे राज्य हैं जिनको यहाँ पर ये चीज पचती नहीं है, क्योंकि वो ये बोलते हैं एक तो हम लोग अपनी लोकल लैंग्वेज रखेंगे जैसे तमिल हो गया, एक हम लोग इंग्लिश रखेंगे। हिंदी का हम लोगों को करना क्या है, हम लोग क्योंकि हिंदी हमारे काम नहीं आने वाली है इतनी जितनी अगर हम लोग इंग्लिश पर फोकस करेंगे तो हम लोग अपनी कंट्री में भी जाकर काम कर सकते हैं कहीं पर भी, और फॉरेन में जाकर भी काम कर सकते हैं कहीं पर भी, और चीजों को हम लोग अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो तमिलियन लैंग्वेज के अलावा हम लोग इंग्लिश पर ज्यादा फोकस देकर चलेंगे, इसलिए थ्री लैंग्वेज वाला फॉर्मूला जो था जिसमें हिंदी को भी इंक्लूड किया गया था वो वाला इन्होंने इंप्लीमेंट करने से मना कर दिया। कई सारे राज्य जो हैं, कई सारी पॉलिटिकल पार्टी हैं अपोज करती हुई नजर आती हैं। जब नेशनल ई पॉलिसी, जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो है यहाँ पर, वो लास्ट टाइम भी यहाँ पर जब ये प्रेजेंट की गई थी तो विड्रॉ करना गया था, विड्रॉ करना पड़ गया था इनको प्रपोजल हिंदी को लेकर, जो थर्ड लैंग्वेज बनाई गई थी नॉन हिंदी स्पीकिंग स्टेट के अंदर में। यानी कि ये बोला गया था कि नॉन हिंदी स्पीकिंग स्टेट में, ताकि आप लोग हिंदी को भी फॉलो करके चलो। कोई बच्चा स्टार्टिंग से हिंदी पर फोकस देकर चलेगा तो आगे चल के चीजों को अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाएगा हिंदी में और अपनी लाइफ में भी इंप्लीमेंट कर पाएगा। पर लेकिन प्रेशर इतना ज्यादा बना कि उसको वापस लेना पड़ गया। तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो है यूनियन कैबिनेट के द्वारा लास्ट वीक अप्रूव किया गया। तो थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला यहां पर देखने को मिला है प्रमोट करने के लिए मल्टी, जो हमारी कंट्री में मल्टीलिंगुअलिज्म और इसी के साथ में नेशनल यूनिटी। आप लोग ये टर्म याद रखिएगा, यानी कि मल्टी लैंग्वेज कंट्री हमारी तो मल्टीलिंगुअलिज्म होगा और यहां पर नेशनल यूनिटी भी होगी अगर हम लोग एक लैंग्वेज पर कोई ज्यादा फोकस देकर चलेंगे। पर लेकिन एडप्पाडी के जो यहाँ पर पलानीस्वामी साहब हैं, यानी कि जो तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर हैं, उनके द्वारा बोला गया कि ये हमारे जो सेंटिमेंट्स हैं उनको हर्ट करता है, ये पेनफुल है काफी ज्यादा है, तो हम लोग यहाँ पर बात करेंगे कि हमारी ओन लैंग्वेज पर ही फोकस देने दिया जाए, कोई और लैंग्वेज हम लोग को नए यहाँ पर पढ़ाने के लिए बोली जाए। उसके लिए पीछे सीधा रीजन इनके द्वारा ये बोला गया है कि हमारे ऊपर हिंदी को थोपने की कोशिश की जा रही है उन्नीस सौ सैंतीस से। पॉलिटिकल पार्टी जो है यहाँ पर वो एक तरीके से हमारे ऊपर इसको थोपने की कोशिश कर रहे हैं, एडिशनल लैंग्वेज स्कूल में लगाने की कोशिश कर रहे हैं, हिंदी को यहाँ पर एक तरीके से बैकडोर से हमारी स्टेट में एक तरीके से घुसाने की कोशिश कर रहे हैं। इसीलिए यहाँ पर 1985 से स्टेट जो है रिफ्यूज कर चुके हैं इवन जो जवाहर नवोदय विद्यालय है, ठीक है, जो आप लोगों ने देखा होगा नवोदय विद्यालय में जिसमें पांचवी में और आठवीं क्लास में एडमिशन होता है और बच्चों को हॉस्टल में ही रखा जाता है, वहां पर हिंदी भी पढ़ाने से इनके द्वारा मना कर दी गई थी, क्योंकि अगर ये हिंदी पढ़ेगी तो फिर आगे हिंदी बढ़ेगी, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। पर लेकिन ये नहीं चाहते कि तमिलियन और इंग्लिश कम्युनिटी के अलावा कोई और यहां पर एक तरीके से आगे निकल कर आए। तो टू लैंग्वेज पॉलिसी यहां पर तमिल और इंग्लिश जो है वो बेस्ट पॉलिसी मानते हैं। और तमिलनाडु के जो चीफ मिनिस्टर थे फॉर्मर सी एन अन्नादुरई 1968 में उनके द्वारा भी यहां पर यही बातें बोली गई थी। तो एक तरीके से लिबरल वर्ल्ड में अगर आप लोग बात करें, यहां पर ज्यादा प्रोफेशन, ज्यादा प्रोफेंसी जो होनी चाहिए यहां पर एक तरीके से इंग्लिश की होनी चाहिए। इंग्लिश एक ग्लोबल लैंग्वेज है, आप लोग ग्लोबल के साथ में कनेक्ट रह सकते हैं, पर लेकिन हिंदी यहां पर आप लोगों को कोई इतना रीच प्रोवाइड नहीं करा पाएगी जितना रीच आप लोगों को इंग्लिश प्रोवाइड करा देगी। तो इंग्लिश तो कम से कम सीखनी ही सीखनी चाहिए यहाँ पर एक तरीके से, अगर लाइफ में आप लोग सही डायरेक्शन में आगे बढ़ना चाहते हैं, कुछ इंटरेस्टिंग वे में अपनी लाइफ को लेकर चलना चाहते हैं। इवन कंप्यूटर के बारे में बात करें आप लोग आईटी इंडस्ट्री या फिर किसी और एरिया में आप लोग जाते हैं तो इंग्लिश बहुत बड़ा रोल प्ले करती है यहाँ पर। और इस तरीके से अगर यहाँ पर बात करेंगे आप लोग इंग्लिश की जगह कोई और लैंग्वेज यहाँ पर ज़्यादा फोकस देते हैं तो वो हमारी कंट्री, जो हमारे एरिया में जो बच्चे हैं उनकी एफिशिएंसी पर इंपैक्ट डालेगा। हालांकि कुछ लोगों के द्वारा इसका अपोज भी किया गया है कि तमिलनाडु के जो बच्चे हैं उनको हिंदी से डिप्राइव किया जा रहा है, उनको हिंदी नहीं सीखने दिया जा रहा है, तो ये सही तरीका नहीं है। उनका भी हक है यहाँ पर हिंदी सीखने का, ताकि वो भी अपने कंट्री में एक ऐसी लैंग्वेज को जान सके जो सबसे ज़्यादा बोली जाती है। तो इंडियन फेडरल जो एक तरीके से नेचर और डाइवर्स कंट्री हमारी देखने को मिलती है, तो no regional language is given the supremacy over another. यानी कि बोला जाता है कि जैसे हमारी हमारी तमिल लैंग्वेज होगी तो हम लोग हिंदी को क्यों सुपरमेसी दें, हम साउथ इंडिया के जो लोग, हम लोग क्यों हिंदी पर इतना ज़्यादा फोकस करें, क्यों फालतू में अपने एरिया में यहाँ पर हिंदी को हम लोग इतना ज़्यादा आगे लेकर चलें, जबकि इसका कोई फायदा होने वाला नहीं है, इससे कोई जॉब नहीं मिलने वाली है। अगर आप लोग बोले हिंदी से जॉब मिलने वाली है तो हम लोग जरूर हिंदी सिखाएंगे अपने स्कूल में, जॉब यहाँ पर मिलती नहीं है हिंदी को सीखकर, इंग्लिश को सीखकर जरूर जॉब मिल जाती है, या तो कॉल सेंटर में जॉब मिल जाएगी या फिर कोई ना कोई आप लोगों को जरूर जॉब मिल जाएगी। तो ये बातें यहाँ पर समझाने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। आगे चलते हैं, फिर से वही बात है सारी घुमा फिराकर। आज है पांच अगस्त, पांच अगस्त के साथ दिन आज यहाँ पर आर्टिकल 370 को चेंज किया गया था। तो आर्टिकल 370 और 35 ए के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तो 370 में जब चेंज किया गया था तो पहले क्या था और बाद में क्या हो गया, ये एक बार और बता देता हूँ। स्पेशल पावर थी यहाँ पर एक तरीके से जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में, वो हटा दी गई। अब यहाँ पर नो स्पेशल पावर है, जैसे बाकी के ट्वेंटी राज्य हैं ऐसा ही जम्मू कश्मीर भी है। ड्यूअल सिटीजनशिप थी, इंडिया की सिटीजनशिप और जम्मू एंड कश्मीर की अलग अलग सिटीजनशिप थी, अब सिंगल सिटीजनशिप हो गई है। अलग झंडा था यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर का, अब ट्राई कलर पूरी कंट्री में फैलाया जाता है। स्टेट इंचार्ज इन पॉलिसिंग, अब यहाँ पर सेंटर, यहाँ पर एक तरीके सेंटर सुपरवाइज हो गया, क्योंकि यहाँ पर तब स्टेट था ये और अब यहाँ पर ये यूनियन टेरिटरी बन गया है, तो सेंटर के हाथ में सारी चीजें आ गई हैं। आर्टिकल थ्री सिक्स थ्री सिक्स जीरो यानी कि फाइनल फाइनेंशियल इमरजेंसी यहाँ पर एप्लीकेबल नहीं होती थी, अब एप्लीकेबल होगी। कोई रिजर्वेशन जो माइनॉरिटी के लिए नहीं एप्लीकेबल होता था, अब एप्लीकेबल होगा। इंडियन सिटीजन जो है अगर अदर स्टेट से वो यहाँ पर प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं तो नहीं खरीद पाते थे, अब खरीद पाएंगे यहाँ पर लैंड प्रॉपर्टी वगैरह। हालांकि अभी भी कुछ ना कुछ रिस्ट्रिक्शन आप लोगों को देखने को मिलेगी। आरटीआई एप्लीकेबल नहीं था, राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट 2005 का, ये भी एप्लीकेबल यहाँ पर हो गया। इसी के साथ में जो ड्यूरेशन है यहाँ पर असेंबली के इलेक्शन की वो छह साल हुआ करती थी, उसको घटाकर पांच साल कर दी गई है, जैसे दूसरे राज्य में देखने को मिलती है। तो ये एक पॉजिटिव साइड है। आर्टिकल थर्टी फाइव ये क्या बोलते हैं, आर्टिकल थर्टी फाइव ए नाइनटीन फिफ्टी फोर में यहाँ पर ऐड किया गया था संविधान के अंदर में, जबकि जम्मू एंड कश्मीर का जो संविधान था वो उन्नीस सौ छप्पन में आया था, यानी कि इससे भी बाद में। तो आर्टिकल थर्टी फाइव ये पहले ही ऐड कर दिया गया था। ये ये बोलता है कि जम्मू एंड कश्मीर के जो लोकल लोग हैं, परमानेंट लोग हैं, वही यहाँ पर उनके पास में राइट होगा एक तरीके से जमीन वगैरह खरीदने का, वो सारी चीजें। नॉन रेजिडेंट के हाथ में ये राइट नहीं होगा, जिसके चलते बहुत सारे जो लोग हैं यहाँ पर वो अपने हक से डिप्राइव कर दिए जाते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर इसके अंदर भी चेंज किया गया कि ये सही आर्टिकल यहाँ पर नहीं है, हमारी कंट्री में फंडामेंटल राइट का भी हनन करता हुआ नजर आता है। बाकी जो यहाँ पर बात की जा रही है कि ह्यूमन राइट का वायलेशन हो रहा है, तब से इंटरनेट लोगों को प्रोवाइड नहीं कराया जा रहा है, और भी कई सारे जो लोग हैं वो अपना काम धंधा छोड़कर घर पर बैठे हैं, इधर उधर जा रहे हैं, तो ये सही तरीका यहाँ पर नहीं है, इससे तो चीजें और ज्यादा बर्बाद होती नजर आएंगी। तो कई सारे लोग यहाँ पर ये बोल रहे हैं आर्टिकल 370 को जो हटाया गया वो बड़ा सही तरीका है, यहाँ पर ट्रांसफॉर्म किया जा सकेगा जो रीजन है यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर का, तो वो आगे पता चलेगा कितने अच्छे से हम लोग इसको ट्रांसफॉर्म कर पाते हैं, तो वो रिजल्ट के बाद में हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो फिलहाल अभी यही बातें हैं यहाँ पर।
घुमा फिरा के जम्मू एंड कश्मीर के बारे में कि गलत है, अभी यहाँ पॉलिटिकल लीडर को भी छोड़ देना चाहिए, वो सब बातें अब तक यहाँ पर उनको पकड़ा हुआ है, तो ये सारी बातें बातें की जा रही है, ठीक है। क्वेश्चन है आप लोगों के सामने यहाँ पर डोडा रिवर जो है उसको यहाँ पर स्टोड रिवर के नाम से भी आप लोग जानते हैं, जो कि 79 किलोमीटर लंबी है। डोडा रिवर जो है यहाँ पर ये द्रांग द्रुंग ग्लेशियर जो नियर पेंसिला, तो यहाँ से निकल के चलती है, ये पास थ्रू होती है जस्कर कारगिल रोड से, ठीक है। तो ये यहाँ पर सेकंड स्टेटमेंट है, कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ए में बोला गया वन ओनली, बी में बोला गया टू ओनली, सी में बोला गया बोथ नन बोथ और डी में बोला गया नाइदर वन नो टू। सही आंसर क्या है? बी सी एफ डी। सही आंसर यहाँ पर सी, दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है जो भी बातें यहाँ पर बोली गई है। इसी के साथ में यहाँ पर बात की जा रही है कि जो ड्रैंग ड्रूंग ग्लेशियर है यहाँ पर रिवर, यहाँ पर ये आइस स्नो जो है इटसेल्फ यहाँ पर ये लार्जेस्ट ग्लेशियर है आफ्टर सियाचिन ग्लेशियर, यानी कि सियाचिन ग्लेशियर के बाद में ये लार्जेस्ट ग्लेशियर है इन लद्दाख, आउटसाइड काराकोरम रेंज आप लोगों को देखने को मिलेगा। Length 79, mouth Zanskar river, district Kargil और रीजन है लद्दाख, तो इसलिए यहाँ पर न्यूज में रहता है, तो आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है वहां के फिजिकल एरिया के बारे में। तो ये था आज का डिस्कशन, आप लोगों को सारी पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा आज शाम तक। लास्ट मंथ की मर्ज पीडीएफ भी आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा जो कि हमारे फैमिली मेंबर के द्वारा शेयर की जाती है। तो काफ़ी अच्छा लगता है जब इस तरीके से आप लोग किसी भी तरीके से हेल्प कर पाते हैं, तो ये एक तरीके से काफ़ी एक तरीके से मैं अपने आप को कंफर्टेबली फील कर पाता हूँ। तो जैसे यहाँ पर हमारी फैमिली मेंबर हैं वो मर्ज कर कर बार बार पीडीएफ देते हैं, तो अच्छा लगता है। इसी तरीके से आप लोग काम करते रहिए। तो आशीष है यहाँ पर फैमिली मेंबर जो यहाँ पर इसको बार बार मर्ज करते हैं, ठीक है। आप लोग यहाँ से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा, 2019 और 2020 की सारी पीडीएफ आप लोगों को इकट्ठी यहाँ पर मिल जाएगी, लिंक पर क्लिक कर आप लोग जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, इसी तरीके से अपनी लाइफ को एंजॉय करते रहिए। तो बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, जो कि होगा हमारा पीआईबी वाला न्यूज, ऑल इंडिया रेडियो, वो सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। प्रीलिम्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है। तो thanks a lot for listening, जय हिंद।